अलो गुड मॉर्निंग स्टुडेंट बेटा अज आपका करना है सब्सक्राइब सिरीज चल रही है बाई प्रेपरेशन आफ हैलोलकेंज फ्रॉम अल्कोहल का रहे हैं ठीक है अज आपका करना है बाई एक्षन विद फॉस्फोर्स हलाइड जिड़ा अल्कोहल उन्हों रियक तरहां दी रियक्षन हो सकती है ठीक है नोट ही करना सिंपल जी अकाम ही है च्छ थ्री च्टू ओच इस आडिकूल अल्कोहल सेगी इन्हों रियक्ट कर बादेता आप आप आधे वीच पाता फॉस्फोर्स पेंटाकलोराइड पीसी एल फाई पाई तीक है इदे वेच ठेक है एक प्रोडवे बाईदा पीओ सी एल ठीक फॉस्फोर्स ओक्सी कलोराइड नाम क्या है दा फॉस्फोर्स ओक्सी कलोराइड ते लास्ट बाड़ा है एच जी एल तेन ना रियक्ट करिये ता इस तरह बन दाया जे आपा इन्हों फॉस्फोर्स ट्राइकल राइड ना रियक्ट करिये मतलब के तो अडिकोड़े है CH3 CH CH3 OH ये तो अडिकोड़ सेगे कोई से कंड्री अल्कोहल इन्हों तुसी रियक्ट करवा देता PCL3 दे नाड ये दे बेच जड़ी चीज बननी है दे बेच बनना है एक ता फॉस्फोरीक असिड पहला दही दा था उन्हों पाता है या OH दी जगा क्या लग जाएना CL लग गया ठीक है एक ता ये बन गया पाट ये नाड जड़ा साइड पोड़क्ट बन दा हो बन दा H3PO3 H3PO3 ये दा नाम क्या हों दा फॉस्फोरस असिड ठीक है होन तुसी जाद की रखना है होने ये बैलन्स नहीं हो येन्हों बैलन्स किद्दा करूंगे अधर जड़ियां CL के नियां तेनना अधर CL एक है अधर मुरे तेनल लगा दियो जदमुरे तेनल लगाओंगे अधर आबाले मॉलिक्वल भी तेन चाही दियो आधर मुरे तेनल लगा दियो बैलन्स हो गई तुसी एनना कही जाद रखना जे ऐलकोहल नूँ फॉसफोर स्पेंटाकल राइड न रेक्ट करवाईए की बनदा कलोरो एलकेन प्लस POCl3 प्लस HCl बट जे अपां PCL3 न रेक्ट करवाईए फिर की बनदा साइड पॉडक्ट बनदा फॉस्फोरिक एसीड ओके ठीक है ओधी बाद भी चाप्पा रेक्ट करवानाया इथेनोला इनू रेक्ट करवाया PBR3 ठीक है जदो PBR3 फॉस्फोर से ट्राइलाइट देनाला रेक्ट करवानेयां सानू पता ही की बनदा CH3 CH2 BR प्लस H3 PO3 ठीक है इनू बैलन्स कर लेओ तेने दर लगा देओ तेने दी मुरे लगा दे ठीक है कई बरी तो हाट डेमान दे विच कोश्यन आ सकता कि इनू अपपां इदे विच PBR 5 ना रेक्ट नहीं करवान दे क्यों नहीं करवान दे क्योंकि जड़ा PBR 5 यह एक्जिस्ट नहीं करदा ठीक है एक्जिस्ट नहीं करदा ओके जाद रखना जी आपां अलकोहल तों ब्रोमो अलकेन बनानी हो गया था कतना रेक्ट पर मांगे PBR 3 दिना रेक्ट पर मांगे PBR 5 क्यों Subscribe नहीं करदा एक्जिस्ट नहीं करदा ओके ते एद्धा ही जे होना आपा आईडो अल्केन बनाने होन आईडो अल्केन जेडा है उद्धा भी सेम रियक्शन ही है ठीक है मालनों तो अडिकोल CH3, CH2, OH यदे बिच पाता PI3 की बन गया CH3, CH2, I+, H3, PO3, बैलन्स फिर कर लो ठीकन इस तरह काम चालता है जिनियक रियक्शन सापा जे दो तिन रियक्शन साइदा दियां कर लने है ते सनु काफी हद तक रियक्शन जड़िया जाद होनी शुरू हो जनती है ठीक है यह अपन दो स्टेप कर ले होन जड़ा थार्ड स्टेप पा ठीक है वो हन्दा by action with by action with thionyl chloride की तो अनों thionyl chloride दा formula पता है अगर formula पता है दी लेख दियो ठीक है इदा formula होन दा है SOCl2 thionyl chloride की या SOCl2 ठीक है बड़ी simple जड़ी है इदे विच कर दे की या एक alcohol लेंदे या CH3CH2OH alcohol लेंदे विच पादन दे या SOCl2 का पाती थायो निल कलोराइड इन दी प्रेजन्स ओफ पिरिडीन का दी प्रेजन्स दे विच पिरिडीन दी प्रेजन्स दे विच इदे विच फॉर्मेशन होनी है पता है ये हैलोलकेन था बढ़ना है CH3CH2Cl हैलोलकेन बढ़ना है दो प्रोडक्ट बढ़न दे एक HCl गैस बढ़न दी है एक SO2 गैस बढ़न दी है होन हुंदा की आ बढ़ एस ओ ते एक आ बढ़ और जांदी की बढ़न गया SO2 ठीक है दूसरे पास से आ बढ़ा H ते द्रो एक CL मिलकी HCl जड़ा CL बचिया ओ सारे OH दी जगा इस पॉइंट ते जोड़ गिया अधिक है इस तरह इंट चलदा ब्याय काम होके बड़ा सिंपल जी रियक्शन से घी ठीक है ते उधे बाद विच इका पां रियक्शन करनी या ठीक है ना ओ रियक्शन दा नाम है गया रियक्शन दा नामनी पहल ना देख लो मैथरड केड़ाया प्रेपरेशन जिसला तुसी रियक्शन बार बार करनी है न तो आनू यह जाध ही हो गया होनी है अलमोस्ट ठीक है मतलब के तो आनू मेंटो मेंटी केलियर होना कि आप लेक्शन अच्छा ये ता आंधी या ठीक हलाईड एक्सेंज मेथटड ठीक है प्रेपरेशन भाई हलाईड एक्सेंज मेथटड ठीक है ये जड़ी रीक्षन हुंती है ये दा नाम हुंदा ये फिंकल स्टेन reaction जोड़ी उपर आड़ी reaction सी हो दा नाम ये दसना सी जदों आपा हैलोलकेन बनाने है using thionyl chloride यह reaction दा नाम है गा है dargen method dargen method जाद रखना ठीक है भाई नेम काफी reaction साजन दिया ठीक है दा नाम क्या है dargen method ते होन जड़ी अप अग्य कर रहे है preparation by halide exchange method यह reaction दा नाम है गा फिंकल स्टेन रियक्शन ठीक है फिंकल स्टेन रियक्शन ठीक है काफी important आया शाहिद तो हन सी प्लस वन दे बिच पड़ी होगी यह reaction यह दे बिच कर दे की है बेटा यह ता मैं था उन्हों सिंपल रियक्शन लेक्शन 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 लेने है आपा कोई हैलो अलकेन लेया मतलब आपा ले लेया है कलोरो इथेन एदे बिच पाता सोडियम आयोडाइड की पाया सोडियम आयोडाइड इंदी प्रेजंस आफ एसटोन ठीक है नालों लोगी कीता हुया की आ आई सी अल दी जहला जगा चला गया ते आई सी एल आ दी जहला चला गया ठीक है की बनिया च थियेच त्री च लिए गेच ट्म Quality है यह बन गया प्लस चल चल बन ठीक है आप बन की गया हो ना आईडो इथेन देखो आपका कारण भी था यह लगे सेगे के प्रेपरेशन बाई हलाइड अक्स्चेंज मेथड हलाइड मेंस हैलोजन एटम जड़े हलाइड एटम हो अक्स्चेंज होगे सी यह लेदर चल गया आउडाइड एदर आगया ठीक ह यह जड़ी रीक्षण आ इदा नाम है गया है फिंकल स्टेन रीक्षण ठीक है ओदे बाद वीच इकपा रीक्षण कारणी होगे उभी लाइड एक्सचेंज मेत्ट भी आजन दा ठीक है ओ रीक्षण दा नाम है गया है स्वार्ड्स रीक्षण ये शायद तुसी पहला पढ़ी होगी मेरी अकॉर्डिंग स्वार्ट्स रियक्षन ये रियक्षन देविच की हुंदा है ओहू सचुप पराडा रहा के ये देविच बेटा हून देखो जे तुसी थियोरी पहला था थियोरी लिखन दी लोड नी हुंदी तो अड़ी रियक्षन देख के ही तो अनू नमबर मिल जान दिया ठीका अगर तुसी कॉम्पुटेटब ले पढ़ रहे हूं फिर तक कोई चक्कर ही नेगा लिखना अधरवाइस क्या आया के जदों हैलो कलोरो इथेन रियक्ट कीता सोडियम आयोडाइड नाड इन दी प्रेजन्स ओफ एसी टून ठीक है विद हीटिंग एट फॉर्म्स आइडो इथेन प्लस सोडियम कलोराइड जो हुंदा प्याया उनू ही लिखना है कोई अपने कुडों नहीं लिखना ओकी ते उधे बाद विच अपां कलना कि साफसरेक्षन जड़िसाफसरेकशन हों दी है यह वह एक का साफ creator ही होँ है एधे पिच पां फीर्मेशन कर देहां क्यों कर देए विच और यह ञेकम कि कर देहां बणानाने कियां फ्रिकर्देशं उफ इल्काहिल फ候ण कि दिवीं फॉर्मेशन कर दियां अलकाइल फॉलोराइडि. ठिक है। थेुदन बेचेखकेड़ा केड़ा रिये जंट यूज कर सकते हैं। फॉर फॉरे खॉलोराइड़ा है। गह厥 है। एच्च जीफ एफॉरा Si Nori quicker कर सकते हैं एंटि मनी , ट्राइफ प्र उषॉरईड कर सकते हैं यह बड़े चार रीजेंट उज़कर York ओण ले लोएड कोई तुसें कलोरो इससी फिर ऐसा कई लेना हुआ तौड ऴिश़कर दोबघारएं आ धिए पया है। जी एफ ठीक है। थोड़ा जाए। किता आपा हीट होन की होना ये बड़ा एफ दर चला आ गया बी यार ये धी जगा आ गया की बढ़ गया CH3C2F plus AGBR ठीक है तब करके जड़ा इस आ डिकल की बढ़ गया फ्लोरो इथेन ठीक है इस तरह हो दा कि जड़ी स्वार्ट्स रियक्शन है उदे बिच आपा मेन की करते हैं उदे बिच आपा प्रेप्रेशन करते हैं का दी प्रेप्रेशन करते हैं फ्लोरो मिधेन्स दी ठीका फ्लोरो एलकेन्स दी प्रेप्रेशन करते हैं ओके ते होना अगे आपा एक हो रियक्शन कर लाने है शिख्स्थ रियक्शन सदी preparation from यह भी बदिया चीज है यह रियक्शन शाहिद उसी पड़ी होगी preparation from silver from silver salts of fatty acids preparation from silver salts of fatty acids ठीक है इदे बेच silver salt लेके ठीक है ओदे बेच BR2 पांदी है ठीक है पहला ए रियक्षन था जड़ा common name आओ देख लो common name चे ने बोल दो दिया borodine huntsdiker reaction क्या आया borodine huntsdiker reaction ठीक है इन्हों कल दी huntsdiker reaction भी बोल दिया ठीक है जो मर्जी बोलो गुसा नहीं कर दी गुसा गदू कर दी है जदो इदे बेचे लिड़े है पर येजंट लिखने है ओ गल्थ हो जान दी है ठीक है होन सिल्वर salt लेना fatty acid silver salt fatty acids COOH जिद्दान सड़ कोड ASCO OH होनदा इदले पासे कोई alkyl group तुसी आधी जगा AG लगा देना उन्हों अपर क्या बोल दिया है silver salt जितना सटी कोड़ों ने ये लेले आपा C double bond O AG इन्हों बोलांगे आपा silver salt of fatty acids ठीक है इदे बिच पादन देया BR2 bromine पाती ठीक है कदी प्रेजन्स दे बिच CCL4 दी प्रेजन्स दे बिच reflex करके ठीक है reflex करके की पात CCL4 ठीक है इदे बिचों कोज खास नहीं होना ठीक है जड़ी जाद रखनी है चीज एक आबढ़ा CO2 उड़ ज़ना है ठीक है प्लस CO2 आ गया बार ठीक है एक AG थे एक BR प्लस की चल गया AG BR ठीक है एक CO2 बार निकल गया एक AG थे एक BR उन्हें रहा की गया साट इकवल CH3 CH2 ते नाड़ BR ठीक है इदे बिच इस तरहां रियक्शन हों दी पे इया ठीक है इदे बिच ज़ड़ी जाद रखनारी गल की या कि ज़ड़ी कई बरी कुश्चन है इस तरहां भी पूश सागदा कि ओ केड़ी रियक्शन है ज़ड़ी बिच हैलोल केन बन दा बट उदे बिच एक कार्बन एटम कट हो जन दा फ्रॉम पेरेंट कार्बन ज़ड़ी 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 पेरेंट कार्बन होना जया नामा रेक्षन दा बेर्न बॉं मोल आया बीड रेक्ष्ण दा नामत बेर्न बॉ ने डग्षण क्या बेर्न बो बॉं सीमोनी रिएक्ष्ण ठीक है जोका ये दी बिच भी सिल्वर सॉल्ट ही यूज कर देया ठीक है बट इदे विच थोड़ा जा चेंज हो जन्दा पॉरड़क्ट हो बन्दा प्या इदे विच की किता हुना नहीं सी अच थरी सी डबल बॉंड ओ ओ ओ ए जी ए यूज कीता है इदे दो मॉलिक्ट यूज कीते प्लस आई टू ठीक है जिससला इन्हों रियक्ट करवाया हुन होया की मैं था उन्हों थोड़ा कर एक्स्प्लेइन करके दास्ते ना चंगी तरह यह यासा डिकोड ए जी एक मॉलिक्ट हो और लेख लिया मैं चलो ओ मॉलिक्ट मैं एदर ही लेख लिया है एजी ओ सी ओ सी एच थ्री ठीक है इदे बिच पाया की सगय इदे बिच पाया आपना आई टू होन होया की इदे बिच आई जी आई टू बार निकल गया पता लगया ने की बन गया बार प्लास आगया 2AGI 2AG बार निकल गया AGI ते एक CO2 बार निकल गया प्लास होर की बार निकल गया CO2 फिर बचिया की यह बचिया CH3C double bond O एदर single bond O CH3 ठीक यह बाड़ी चीज बाच गई यह भेगा की यह होन RCOOR की बणया RCOOR यहनु क्या बोल दिया अपना इस आटेकोड होंदा यह Aster ठीक होन जड़ी तुसे यह बड़ी रियक्शन लिखनी है देवेच की लिख की ओना product CH3COO CH3 plus AGI दे दो मॉलक्यूल्स प्लस CO2 ठीक हो बणया के में हो था हो नूँ मैं explain कर देता ओके यह दे नाल ही जड़िया सादिया preparation of अपा की कर दे पैसी अपा कर दे पैसी preparation of एक वरी वीडियो पॉस करके देखे ओ अपने recording सोचे हो की कर दे की पैसी अपा कर दे पैसी preparation of हेलो अलकेन ठीक है ना दी preparation हो गई है होना पंजड़ा next करना हो करनिया properties ठीक है properties दो टाइपस दिया हो दिया एक हो दिया physical properties ठीक है दूसरिया करनिया है chemical properties ठीक है ते इना जड़िया reactions आना है जादा ओखिया नहीं हो दिया है सिर्फ इना थोड़ा का focus करके reactions नूँ देखो जरूर जे तुसी reactions नूँ ते आनार समझ के कर दे पैंता कोई भी कम ओखा नहीं है बट जे तो हड़ाते आना ही नहीं है फिर सारा कुछ ओखा ही ओखा है ते इना करो ते बाखी वीडियो अपन अपलोड कर दे हैं फिर ओके